Hello my dear student and welcome back to my YouTube channel lets discuss. Dear student, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास टेंथ का विषय हमारा साइंस होगा, जो कि Worksheet नंबर 50 है और ये twenty first of December 2021 के लिए है। तो आज हम पढ़ने वाले carbon and its compound, carbon और उसकी कंपाउंड क्या क्या है। तो सबसे पहले एलोट्रॉप ऑफ कार्बन पढ़ेंगे। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एलोट्रॉप्स होते हैं उसके फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के अकॉर्डिंग, लेकिन उसकी बट केमिकल प्रॉपर्टी उसका क्या होता है, सेम होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इसके तीन एलोट्रॉप्स है। पहला तो जो है ना आप देख पा रहे हैं यहाँ, पहला आप तो देख पा रहे हैं जो है ना ये क्या है, ग्रे डायमंड है, सेकेंड है आपका ग्रेफाइट और थर्ड है बकमिनिस्टर फुलेरिन है, ठीक है। तो इसी में हम एक एक करके इसके बेसिक स्ट्रक्चर, बॉन्डिंग और अपीयरेंस और कंडक्टिविटी और यूज के अकॉर्डिंग देखेंगे। तो स्ट्रक्चर क्या होता है ग्रेफाइट का आपसे पूछा जाएगा। ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो हेक्सागोनल रेज होता है। कैसा होता है, हेक्सागोनल, और एक दूसरे से वो क्या करता है, कनेक्टेड होता है, ठीक है। जबकि डायमंड का क्या होता है, थ्री डायमेंशनल हार्ड स्ट्रक्चर होता है, याद रखिएगा। यानी ग्रेफाइट का हेक्सागोनल होता है और डायमंड का थ्री डायमेंशनल हार्ड स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। बॉन्डिंग इसकी क्या होती है, each carbon atom is bonded to three other carbon atom, यानी हर एक कार्बन एटम अगले तीन कार्बन एटम से बनते होते हैं। और वन these bonds each एक डबल बॉन्ड, एक कार्बन यानी डबल बॉन्ड से भी ये बंधे होते हैं, ठीक है। डायमंड का जो है ना कार्बन बॉन्ड होता है चार अदर कार्बन एटम से, जो कि रिजिड होता है, डायमेंशनल स्ट्रक्चर इसका कैसा होता है, डायमेंशनल स्ट्रक्चर रिजिड होता है, जो कि ये देख रहे हैं आप, ठीक है। ये है डायमंड का कितना रिजिड स्ट्रक्चर है। इससे पहले ग्रेफाइट का थोड़ा सा कम है, लेकिन उससे भी ज़्यादा जो है ना फुटबॉल के आकार का किसका है, यहाँ पे आपका बकमिनिस्टर फुलेरिन जी, उसको सी सिक्सटीन कहते हैं। अब देखिए बॉन्डिंग हो गया, अपीयरेंस यानी स्मूदी एंड स्लिपरी होता है ग्रेफाइट, जबकि जो है ना हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है जो है ना कौन, डायमंड, आप सभी को पता है। और देखिए ग्रेफाइट आप सभी जानते हैं, जो आपके पास जो पेंसिल होगा, पेंसिल का जो यहाँ पे नोक होता है, ये आपका क्या होता है, ये तो आपका ग्रेफाइट है, ये ग्रेफाइट है, ठीक है। तो कहते हैं ये इसमें कंडक्टर यानी इसमें जो है ना क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी पास होता है, इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है, ठीक है। जबकि डायमंड में ऐसा नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि ये बैड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। और यूज क्या होता है, लुब्रिकेंट एंड पेंसिल लेड होता है इसमें। यूजेज क्या होता है, लुब्रिकेंट और पेंसिल यूज होता है, जबकि डायमंड में कटिंग टूल्स ज्वेलरी होता है, ठीक है। अब चलिए, अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं structure of the diamond, diamond का ये स्ट्रक्चर रहा, स्ट्रक्चर ऑफ द ग्रेफाइट ये आपका रहा, और structure of the Buckminster fullerene ये रहा, ठीक है। इसे आप अच्छे से देखिए, ठीक है। अब देखिए वर्सटाइल नेचर कार्बन का क्यों होता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो कोवलेंट बॉन्ड जो है ना वो क्या करते हैं, सक्षम बनाता है जो ना क्या करते हैं, नंबर ऑफ कंपोनेंट को ऑर्गेनिक कंपाउंड और का, और कार्बन कंपाउंड में, ठीक है। तो उसे हम इसीलिए वर्सेटाइल कहते हैं, क्योंकि इसमें कैटेनेशन पाया जाता है और साथ साथ में टेट्रावैलेंसी पाई जाती है, कैटेनेशन और टेट्रावैलेंसी। तो का, कार्बन जो है ना Has the unique ability to form bonds with the other of the carbon giving rise large molecules. यानी कार्बन के पास ये ऐसा गुण होता है जो हर एक अदर एटम के साथ ये अपना क्या करता है, बॉन्ड बना लेता है, ठीक है। ये प्रॉपर्टी भी कैटानेशन कहलाता है, जो कि हम कह सकते हैं silicon form the compound with the hydrogen which have the chains of of seven to eight atom, but these compounds are very reactive, ठीक है। जैसे carbon bond is very strong and stable होता है, कार्बन का बॉन्ड जो है ना स्ट्रॉन्ग और स्टेबल होता है, और ये हमें क्या देता है, बड़े संख्या में जो है ना, बड़े नंबर में जो है ना कंपाउंड को देता है, जो कि कार्बन से लिंक होता है एक दूसरे से, ठीक है। टेट्रावैलेंसी से क्यों कहते हैं, क्योंकि टेट्रावैलेंसी जो है ना, टेट्रा मतलब क्या होता है, चार, चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, और ये अलग-अलग जैसे ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और सल्फर, क्लोरीन, इस सब के साथ रिएक्शन कर जाता है, ठीक है। तो एक रीजन कह सकते हैं जो है ना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है स्मॉल साइज के साथ, और इनेबल करता है न्यूक्लियस को होल्ड कर, पकड़ करके रखता है और इलेक्ट्रॉन को मजबूती से शेयर करता है, ठीक है। <coughs> सॉरी, तो ये कहलाता है आपका टेट्रावैलेंसी। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो डायमंड जो है ना सबसे हार्ड है जो, जो, जो है ना, ठीक है, जिसको हम उपयोग क्या करते हैं, स्टोन वगैरह, यानी मतलब सोने को काटने के लिए हम करते हैं, ठीक है, यानी गोल्ड वगैरह ज्वेलरी वगैरह को काटने के लिए, ठीक है। अब देखिए fullerene form another class of carbon allotrope, this first one to identify was the C sixteen which है कार्बन एटम, यानी पहले ही आइडेंटिफाई किया गया था कार्बन सिक्सटी के नाम से, ठीक है, जो कि अरेंज किया गया शेप ऑफ साइड फुटबॉल, इसका साइज क्या है फुटबॉल का, जो कि ये जो है ना कैसे गोडेसिक डोम डिज़ाइन था, और जो कि यूएस आर्किटेक्ट बुकमिनिस्टर फुलर ने किया था, ठीक है। The molecule was named fullerene, ठीक है, पहले फुलर ने किया इसको ये अमेरिका में, फिर उसका नाम जो है ना फुलरीन रख दिया गया। तो डियर स्टूडेंट, इसमें बेहद ही आसान से जो प्रश्न है फोर है, चलिए इस सभी का एक एक करके हम आंसर देखते हैं। Let's see, question number first है, why carbon shows the versatile nature. The carbon is versatile because it can form a single, double and triple bonds. It can also form the chain, branch, chain and rings when the connected to the other carbon, that is called the carbon shows the versatile, versatile in nature. ठीक है, तो हम कह सकते हैं ये सिंगल बॉन्ड बनाता है, डबल बॉन्ड बनाता है, ट्रिपल बॉन्ड बनाता है, जो कि ये बड़े-बड़े चैन बनाता है, बड़े-बड़े ब्रांचेस के चैन बनाते हैं, रिंग बनाता है, ठीक है, इसीलिए करके ये क्या होता है, हम कहते हैं वर्सटाइल इन नेचर होता है, ठीक है। जैसे सी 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 सी, ठीक है। अब देखिए ये हाइड्रोजन यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हाइड-, यहाँ भी हाइड्रोजन हो सकता है, यहाँ भी हाइड्रोजन हो, ऐसे ऐसे चैन बना लेता है, ठीक है, और ये आगे जा सकता है, ठीक है, ये हाइड्रोजन है, ऐसे ऐसे चैन बनाता है। इसी वजह से हम कह सकते हैं जो कार्बन जो है ना क्या होता है, वर्सेटाइल इन नेचर शो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर लगता है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो इसे जरूर लाइक करें डियर स्टूडेंट। इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर दें, ठीक है। अब देखिए, why do carbon atom form a number of compound, यानी कार्बन एटम अधिक ज़्यादा कंपाउंड क्यों बनाते हैं? तो carbon form a large number of compounds because of the following reason. Tetravalency, यानी कार्बन में टेट्रावेलेंसी पाया जाता है। जैसे कार्बन रियली फॉर्म में covalent bond with other element, यानी कार्बन जो है ना वास्तविक में जो है ना यानी वो जो बॉन्ड बनाता है सबसे ज़्यादा बॉन्ड बनाता है टेट्रावेलेंसी बनाता है। और catenation two carbon atom readily covalent bond, यानी दो कार्बन जो है ना कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है और ये बॉन्ड जो है ना ज़्यादा स्टेबल होता है अदर एलिमेंट के कंपेरिजन में, ठीक है। इसीलिए करके कार्बन जो है ना क्या है, कार्बन जो है ना एटम जो है नंबर ऑफ कंपाउंड पाए जाते हैं, ठीक है, तो नए कंपाउंड बनाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका जो है ना थर्ड है और फोर्थ है। चलिए थर्ड है, what is the minimum number of the carbon atom in fullerene, what is the its shape. The structure of the fullerene like a cage shape due to the which it look like the football, यानी ये फुटबॉल की शेप का है। पूछेगा बकमिनिस्टर फुलरीन का शेप क्या है तो फुटबॉल। और सी सिक्सटी यानी सी सिक्सटी ऐसे लिखा जाता है, सी सिक्सटी मॉलिक्यूल से जो कि कंसिस्ट करता है सिक्सटी कार्बन को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका फोर्थ हो गया, a boy sharpness the pencil uh, sharpeners and the pencils at the both the end of the connected them to the poles of the battery, um, which the current follow through the circuit, give reason. तो graphite अगर making the lead in pencil and graphite is good conductor of electricity, this the current will pass through the circuit, तो क्या होगा, सर्किट से पास होगा, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये समझ में आया। लगता है ये वीडियो डियर स्टूडेंट, ये वीडियो आपको अच्छे से सॉरी ये वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर कर दें, ठीक है। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.